नमस्कार, मेरा नाम है नीलेश गुप्ता और आज मैं आपको बताने वाला हूँ कॉमन यूनिवर्सिटीज़ एंट्रेंस टेस्ट के बारे में। तो अभी नेशनल टेस्टिंग एजेंसी जो एनटीए है, उन्होंने कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट इस साल से इम्प्लीमेंट कर दिया है। और पहले इसको समझने से पहले एक बातचीत करते हैं कि इसकी नीड क्यों हुई। अगर आपने लास्ट टाइम अगर आप न्यूज़ को फॉलो कर रहे होंगे तो एक दिल्ली यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर का एक आर्टिकल न्यूज़पेपर में पब्लिश हुआ था और काफ़ी उस पर कॉन्ट्रोवर्सी भी हुई थी, जहाँ पर उन्होंने बोला था मार्क्स जिहाद। और मार्क्स जिहाद में उन्होंने बताया था कि कैसे एक कॉलेज में, किरोड़ीमल कॉलेज जो है दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंतर्गत आता है, वहाँ पर किसी पर्टिकुलर स्ट्रीम में 26 बच्चों को लेना पड़ा, 26 कैंडिडेट्स को लेना पड़ा, जबकि नंबर ऑफ सीट्स 20 थी। वो इसलिए करना पड़ा, 20 सीट्स के अगेंस्ट में 26 लोगों को लेना पड़ा, बिकॉज उन सब के 100% मार्क्स आए थे और वो सब बच्चे केरला बोर्ड से ताल्लुक़ रखते थे। और ये एक बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी हो गई थी और, और भी इस तरह की कंप्लेंट्स मेरे ख्याल से जो एम एच आर डी उनको जारी होगी। और उसके बाद से आ, हमारी जो मिनिस्ट्री है वो भी एक्शन मोड में आई और हमने आ, एक एग्ज़ाम हमारे सामने आया वो है कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस एग्जामिनेशन। सो आइए हम इसको समझते हैं कि कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट क्या है। और वैसे अगर हम ओवरऑल बात करें तो स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही बेटर चीज़ है, बिकॉज एक बहुत फेयर अपॉर्चुनिटी सब बच्चों को मिलेगी। पहले ट्वेल्थ बोर्ड की परसेंटेज की बेसिस पे आ, जो यूनिवर्सिटीज़ होती थी उनमें एडमिशन्स होते थे, लेकिन अब जो एडमिशन्स होंगे वो एक कॉमन एंट्रेंस एग्जामिनेशन होगा, या जिसको बोलते हैं कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस एग्जामिनेशन होगा, जिसको हम बोलते हैं CUET। इसके बेसिस पे यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन मिलेंगे। तो ये बच्चों को एक अच्छी अपॉर्चुनिटी देगा, एक इक्वल एंड फेयर अपॉर्चुनिटी बच्चों को मिलेगी और साथ ही साथ में कॉलेजेस को भी टैलेंट को चूज़ करने का एक फ्रीडम मिलेगी। तो आइए हम इसको समझते हैं कि what is this exam all about. तो देखिए, ये एग्जामिनेशन जो है अप्रॉक्सीमेटली 1.8 लाख सीट्स के लिए हो रहा है सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ ऑफ इंडिया की, और हालांकि इसमें कुछ बहुत सारी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ भी जुड़ रही है, ठीक है। और पहले यूजीसी ने प्रपोज किया था इसको central university common entrance test के नाम से, जिसमें सिर्फ सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के लिए था, लेकिन बाद में इसको अदर यूनिवर्सिटी अदर कॉलेजेस के लिए भी ओपन कर दिया गया। और हर एक यूनिवर्सिटी हर एक कॉलेज के पास आ, ये राइट है कि वो अपना अलग से Criteria डिसाइड कर सकते हैं CUET के थ्रू एडमिशन लेने का। तो ये बहुत फ्रीडम भी कॉलेजेस को दी गई है। अब समझते हैं कि आ, ये यूजी और पीजी दोनों प्रोग्राम्स के लिए होगा, लेकिन हम अब यहाँ पर सिर्फ यूजी की बात करेंगे। अगर हम इसके जनरल Paper Pattern के बारे में बात करते हैं तो तीन सेक्शंस में डिवाइड होगा। पहले सेक्शन में सिर्फ लैंग्वेज होगी, सेक्शन वन जो होगा लैंग्वेज का सेक्शन होगा, सेक्शन टू होगा वो डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट होगा, और सेक्शन थ्री जो होगा वो जनरल टेस्ट होगा। यहाँ पर एक और बात जो बहुत इंपॉर्टेंट समझने की है कि बच्चे को हर एक सेक्शन देना इंपॉर्टेंट नहीं है। बच्चे को कौन सा सेक्शन देना है या ये इस बात पर डिपेंड करेगा कौन सी यूनिवर्सिटी ने क्या रिक्वायरमेंट रखी है। अगर कोई यूनिवर्सिटी सिर्फ आपको लैंग्वेज की रिक्वायरमेंट रखती है तो आपको सेक्शन टू और सेक्शन थ्री अटेम्प्ट करने की जरूरत नहीं है। या किसी यूनिवर्सिटी के किसी पर्टिकुलर कोर्स ने ओनली सेक्शन थ्री की डिमांड रखी है तो आपको वहाँ पर जनरल टेस्ट देने की जरूरत नहीं है, ठीक है। सो ये कैसे आपको चूज करना है, आइए हम इसके बारे में और डिटेल से बात करेंगे आगे।
देखिए, हर एक यूनिवर्सिटी की जो भी कोर्सेज हैं वो उनकी वेबसाइट पर अवेलेबल करवा दिए गए हैं, आप वहाँ जाके देख सकते हैं और वहाँ पर जाके आपको डिटेल्ड एलिजिबिलिटी Criteria भी मालूम पड़ जाएगा कि क्या-क्या है। ठीक है, एक इंपॉर्टेंट चीज़ इन्होंने बोली है कि अगर आपने कोई लैंग्वेज और सब्जेक्ट जो अपने, आ, जो चूज़ करने हैं वो वही होने चाहिए जो क्लास ट्वेल्थ बोर्ड में अगर आपने पढ़े हों। तो मान लीजिए आप बीएससी मैथमेटिक्स करना चाहते हैं और आप आर्ट्स के स्टूडेंट हैं तो आप बीएससी मैथमेटिक्स कर सकते हैं, लेकिन आपने आर्ट्स के जो सब्जेक्ट पढ़े थे उनको तो आपको डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट चूज करने ही होंगे, उसके अलावा आपको मैथमेटिक्स का सब्जेक्ट चूज करना पड़ेगा। तो जो फोर्थ पॉइंट है आ, कि आप आ, जो सब्जेक्ट आपने ट्वेल्थ बोर्ड में लिए थे वो तो लेना जरूरी है ही सही, पर उसके साथ साथ आप जिस पर्टिकुलर कोर्स में एनरोल करना चाहते हैं, जिस पर्टिकुलर कोर्स के लिए आप ऑप्ट करना चाहते हैं, उसका भी सब्जेक्ट लेना पड़ेगा। और आगे चलते हैं इसके बाद बेसिस पे जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो ऑनलाइन स्टार्ट हो चुका है, सेकेंड अप्रैल से ऑनलाइन प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है और जो ऑनलाइन एप्लीकेशन प्रोसेस होंगे सेकेंड अप्रैल से लेकर थर्टीएथ अप्रैल तक चलेगा। ये हमारा पहला वीडियो है जो resonance की तरफ से आ रहा है CUET के बारे में। हम आगे आपको बहुत सारे वीडियोस लेके आएंगे जिसमें हम आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म कैसे फिलअप करते हैं उसके बारे में बहुत डिटेल से जानकारी देंगे, because इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा होने वाला है, तो जहाँ पर बहुत सारे फैक्टर्स का आपको ध्यान रखना पड़ेगा, तो यहाँ पर भी एक रेगुलर काउंसलिंग की जरूरत होती। इसके अलावा आ, फिर आपको इसके एग्जाम की तैयारी कैसे करनी है, पोस्ट काउंसलिंग कैसे करनी है, इसके बाद हमारे पूरे सीरीज ऑफ वीडियोस आपको यहाँ पर चलते आएंगे। और ये जो एग्जामिनेशन होगा, ये जो एग्जामिनेशन होगा ये फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई में होगा, मल्टीपल शिफ्ट्स में ये एग्जामिनेशन होगा। ठीक है, अब आ, थोड़ी सी बात कर लेते हैं Paper Pattern के बारे में हमने बात कर ली। आ, पूरा का पूरा जो टेस्ट होगा ये सीबीटी मोड में होगा, जिसको हम बोलते हैं कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट मोड होगा। ठीक है, एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस आएंगे। ठीक है, और हमने जैसे ही बात करी थी कि तीन सेक्शंस होंगे। सेक्शन में जो होगा, सेक्शन वन जो होगा वो लैंग्वेज का सेक्शन होगा, और सेक्शन टू जो होगा डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट। अगर आपकी किसी पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी में जहाँ पर आप अप्लाई करते हैं वहाँ पर एक पर्टिकुलर डोमेन की जरूरत है कि आपको फिजिक्स का टेस्ट क्लियर करना है, आपको केमिस्ट्री का टेस्ट क्लियर करना है, आपको एग्रीकल्चर का टेस्ट क्लियर करना है, आपको बायोलॉजी का टेस्ट क्लियर करना है, आपको मैथ्स का टेस्ट क्लियर करना है, तो वो डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट होंगे। और एक टोटल 27 डोमेन आपको यहाँ पर चूज करने, टोटल सब्जेक्ट्स डोमेन आपको ऑफर किए जाएंगे, उसमें से आप मैक्सिमम सिक्स डोमेन्स आप यहाँ पर चूज कर सकते हैं। तो सेक्शन वन लैंग्वेजेस का हो गया, जिसमें भी आ, दो पार्ट हैं, एक फर्स्ट पार्ट में थर्टीन लैंग्वेजेस हैं और दूसरे पार्ट में नाइनटीन लैंग्वेजेस है। सेक्शन टू हो गया डोमेन स्पेसिफिक टेस्ट, और सेक्शन थ्री जो होगा ये एक पूरा का पूरा एप्टीट्यूड बेस्ड क्वेश्चन होगा, जिसमें general knowledge, current affairs, mental ability, logical analytical reasoning, numerical ability और क्वांटिटेटिव रीजनिंग, इस तरह के क्वेश्चन आएंगे। आइए आप इस बारे में ये बात करते हैं कि नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने आएंगे। जैसे सेक्शन वन एंड सेक्शन टू जो होंगे उसमें टोटल फिफ्टी क्वेश्चंस होंगे और फोर्टी फाइव मिनट्स में अटेम्प्ट करने होंगे, लेकिन उसमें से आपको सिर्फ फोर्टी क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होंगे। क्वेश्चंस होंगे फिफ्टी, लेकिन चॉइस होगी फोर्टी क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होंगे और एक क्वेश्चन पाँच नंबर का, यानी कि टू हंड्रेड मार्क्स का पेपर होगा सेक्शन वन एंड टू। लेकिन अगर हम आ, इसी तरह से सेक्शन टू की बात, सेक्शन थ्री की बात करते हैं तो उसमें सेक्शन थ्री में आपके पास सिक्सटी क्वेश्चन होंगे और हर एक क्वेश्चन फाइव मार्क्स का होगा, तो टोटल थ्री हंड्रेड मार्क्स का होगा।
और इसके साथ ही साथ साथ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है कि सिलेबस क्या होगा, किस तरह किस किस लेवल के क्वेश्चंस को पूछा जाएगा। देखिए सेक्शन वे में जो वन में जो लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चंस होंगे वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्रिहेंशन बेस्ड क्वेश्चन होंगे, या जिसको हम बोलते हैं कि अनसीन पैसेजेस टाइप क्वेश्चन होंगे, पैसेजेस होंगे जिसमें बहुत ज़्यादा लिटरली एप्टीट्यूड का यूज़ किया गया है और वोकेबलरी का यूज़ किया गया किया जाएगा इसमें। तो आपको इंग्लिश की पूरी आ, मुझे लगता है कि पूरी नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। कोई भी लैंग्वेज हो आप चूज़ करते हैं उस लैंग्वेज की पूरी नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। तो लैंग्वेज टेस्ट जो होगा ये पूरा का पूरा ग्रामर, वोकेबलरी, फैक्चुअल होगा। लिटरेरी एप्टीट्यूड में आ, बहुत ब्रॉड टर्म यूज़ करी गई है, तो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर इंक्लूड हो सकती है। अब सेक्शन टू की बात करते हैं जो डोमेन स्पेसिफिक टेस्ट होगा। इसमें जो क्वेश्चन होंगे ये एनसीईआरटी लेवल पे क्लास ट्वेल्थ बोर्ड के सिलेबस के बराबर होंगे। तो एनसीईआरटी की जो क्लास ट्वेल्थ की बुक है, मान लीजिए आपने कोई यूनिवर्सिटी में अप्लाई किया जहाँ पर बायोलॉजी इंपॉर्टेंट है, जहाँ पर बायोलॉजी आपको चूज करनी होगी, तो आपको जो बायो पढ़ने की तैयारी करनी है डोमेन स्पेसिफिक टेस्ट में, वो क्लास ट्वेल्थ तक की बोर्ड की बायो ही कंप्लीट पढ़नी है। यहाँ पर टर्म वन टर्म टू वाली बात नहीं होगी, यहाँ पर क्लास ट्वेल्थ की जो पूरी बायो है वो आपको पढ़नी पड़ेगी। और सेक्शन थ्री की बात करते हैं तो GK, GS, current affair, general mental ability question, quantitative reasoning, analytic reasoning. लेकिन यहाँ पर बच्चों के क्वेश्चन आ सकते हैं कि जो क्वेश्चन आएंगे मैथमेटिक्स में, जनरली जो बच्चे जो मैथमेटिक्स से डरते हैं वो उनको क्या मैथमेटिक्स पूरी पढ़नी पड़ेगी? जी नहीं, यहाँ पर मैथमेटिक्स को उन्होंने बहुत सिंप्लीफाई कर लिया है। आपको सिर्फ कुछ स्पेसिफिक चैप्टर्स होंगे जो कि अरिथमेटिक, अलजेब्रा, ज्योमेट्री, मेंसुरेशन, और क्वेश्चंस का जो लेवल होगा वो क्लास एट्थ तक का लेवल होगा। फॉर एग्जांपल आपसे पूछा जा सकता है कि एक स्क्वायर का पैरामीटर क्या होता है, एक सर्कल का पैरामीटर क्या होता है, इस तरह के बेसिक क्वेश्चंस आपको पूछे जा सकते हैं। तो उसके लिए या फिर A plus B B A plus B का होल स्क्वायर, उसका आइडेंटिटी ओपन करेंगे तो क्या होगा। तो क्वेश्चंस का लेवल जो रहने वाला है वो क्लास एट तक का लेवल रहने वाला है। तो अगर जो बच्चे आर्ट्स भी लेके पढ़ रहे हैं उनको भी इस सेक्शन से घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। और नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स की बात करते हैं, ठीक है। अगर आपने पिछले साल में आ, अगर प्रीवियस ईयर कोई यूनिवर्सिटी है वो जो लास्ट ईयर के पास आउट स्टूडेंट्स उनको अलाउ करती है तो वो इस बार सीईटी में अपीयर हो सकते हैं, ठीक है। तो ये आपके पास ऑप्शन है, है ना। एज के लिए भी आपको सीईटी में कई तरह से मना नहीं करते, अगर वो यूनिवर्सिटी आपको अलाउ करती है तो आप इसमें बैठ सकते हैं। नंबर लिस्ट ऑफ लैंग्वेजेस, बहुत बड़ी लिस्ट ऑफ लैंग्वेजेस है। सेक्शन ए में मैंने बताया कि थर्टीन लैंग्वेजेस है, सेक्शन वन बी में नाइनटीन लैंग्वेजेस, तो ये बहुत सारी लैंग्वेजेस है। डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स हैं accountancy, agriculture, anthropology, biology, business studies, chemistries, commercial art, economics, engineering, graphics, ऐसे करके पूरे के पूरे ट्वेंटी सेवन आपके डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स हैं। तो बहुत बड़ी और सेंट्रल यूनिवर्सिटी करीब फिफ्टी के आसपास सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ की लिस्ट दी हुई। इसके अलावा बहुत सारी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज भी पार्टिसिपेट कर रही है। Tata institute of social science participate कर रहा है, जामिया हमदर्द, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ है, डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ है, वो भी इसमें पार्टिसिपेट कर रही है। तो प्राइवेट भी यूनिवर्सिटीज भी पार्टिसिपेट कर रही है और कुछ और अलग यूनिवर्सिटीज जो डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ है वो भी इसमें पार्टिसिपेट कर रही है।
और आप और ज़्यादा डिटेल जाना चाहें तो आप एनटीए की वेबसाइट पर जा सकते हैं, एनटीए के हेल्पलाइन नंबर पर कॉल कर सकते हैं, वहाँ पर आपको ये जानकारी मिल जाएगी। हम लोग resonance की तरफ से आपको अकेडमिक सपोर्ट इस प्रोग्राम के लिए देंगे और हम लोग आ, कुछ डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स की भी यहाँ पर वर्कशॉप्स लगाएंगे या फिर टेस्ट सीरीज चलाएंगे, उसके बारे में आपको डिटेल इन्फॉर्मेशन हमारे आने वाले वीडियो में मिल जाएगी। बहुत सारे हमारे जो प्रोडक्ट्स होंगे, चाहे वो अकेडमिक वर्कशॉप्स की फॉर्म में हो, चाहे वो स्टडी मटेरियल की सपोर्ट की फॉर्मेट में हो या मॉक टेस्ट की सपोर्ट के फॉर्मेट में हो, वो बहुत सारे इसके से आपको दिए जाएंगे। तो आ, आप हमारे जो सोशल मीडिया चैनल्स हैं, चाहे वो फेसबुक पेज हो, चाहे यूट्यूब हो, चाहे वो इंस्टाग्राम हो, और ये सब लिंक में दिए हुए हैं, आप इनको फॉलो करें ताकि ताकि आपको सेंट्रल यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट के बारे में कोई भी क्वेश्चन होता है, कोई भी आपकी इंक्वायरी होती है, उसको हम यहाँ पर आप आपको उसको तुरंत सॉल्यूशन मिल सके। तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब और follow our social media pages. That's all, thank you.